Hello student, my name is Vikram, welcome to you to strive for progress, topic आपको पता लग गया होगा, चलिए स्टार्ट करते हैं हमारा numerical है, the volume of 50 gram of a substance is 20 centimeter cube if the density of water is 1 gram per centimeter cube, will the substance float or sink तो इसकी condition क्या होती है, float or sink की कि अगर किसी भी object की हम density find करते हैं अगर वो density, जिसमें हमने उसको डाला है, जैसे कि water में डाला है अगर water की density से कम है, तो तो वो क्या करेगा, float करेगा और अगर object की जो density है, water की density से ज़्यादा आए, तो वो क्या करेगा, sink करेगा तो हम simply में हमने क्या find करना है, density find करनी है object की क्योंकि water की हमें provide है, water की हमें given है, तो चलिए देखते हैं, सबसे पहले density का formula क्या होता है, mass period volume होता है, तो हम क्या find कर रहे हैं, density find कर रहे हैं, किस की, substance की, तो ऐसे से मैं लिख देता हूं इसको, density of substance is called to, mass के तहां दे रहे हैं, आपको 50 gram, upon volume आपको दे रहे हैं, 20 centimeter cube, तो यहा आपको देखने से ही पता लग रहे है, कि कौन सी value जादा है, 2.5 जादा है, तो 2.5 जादा है, तो density of substance is more than density of water, तो यहां से आपको पता लग गया होगा, कि आपका जो object है, यह substance है, flood करेगा यह sink करेगा, अगर जादा होई, तो क्या करता है, वो sink कर जाएगा, डूब जाएगा water में, तो यह आपका अनसुरत, Next हमारा numerical है, volume होती है density, तो mass कितना है, 500 gram, upon volume कितना है, 350 cm3, तो यहां से 0 से 0 कट गया, 5 7s are 35, 5 10s are 50 होते हैं, तो 10 by 7 को calculate करो अग, 10 by 7 कितना हैगा, 7 1s are 7, 3.074s are 28, 2.20, 7 2s are 14, 1.42, तो यहां से आपको देखने से पता लग रहा है कि किसकी density जादा है, density जो packet की है वो जादा है किस से, density जो water से, तो आपको पता लग क्या होगा कि जो sealed packet है, flood करेगा या sink करेगा, sink करेगा, क्योंकि इसकी density जादा है, अगर कम होती तो क्या करता, flood करता, यहां तक यह question था, उसके बाद है, what will be the mass of water displaced by this packet, अब आपको पता है, जो water है, जैसे कि मैंने इस container में water ले लिया हो वाला, जो आपको दिया हुआ है, कि water कितनी डेंस किया है, वाली चीज़ ले लिया हम नहीं, उसके बाद उसने क्या किया था, sealed packet को उसमें डाला होगा, तो sealed packet ने क्या किया है, sync किया है, वातलों वो डूब चुका है, तो जो भी sealed packet होगा, 3D में तो होगई नो, तो sealed packet जो होगा, वो डूब चुका है, तो अगर कोई भी object को, हम किसी में पानी में डालते हैं, तो आपको पता है, पानी का level उपर उट जाता है, पानी का लेवल उपर उठ जाते है ना क्योंकि जो भी उसका जो वॉलियम था जहां पर पानी पड़ा हुआ था उसका स्थान किस ने लिया उसकी जगह ले ली उस अबजेक्ट में तो जितना इसका वॉलियम होगा उतना ही पानी क्या करेगा डिस्प्लेज करेगा अगर तो बिल्कुल हाई दात हो तो ये बाहर चला जाएगा पानी और अगर कंटेनर बड़ा होगा तो इसका लेवल उठ जाएगा पानी का तो यहां पर मैं क्या बुर्ज़ता हूँ कि कितना मास वॉटर डिस्प्लेज होगा जितना वॉलियम इसका होगा सील्ड पैकेट का तो लिए मेरे का है 350 सेंटी मीटर क्यों तो कितना डिस्प्लेज होगा मास इसका वाटर का 350 ग्राम क्या हो जाएगा इसका मास डिस्प्लेज हो जाएगा वाटर का यह आपके सारे के सारे नुमेरिकल थे मैंने आपको 3-2 हैसी करके आपको सारे करवा थी इस चैप्टर के I also टिस्प्लेज हो जाएगा होगी थेंकर थेंकि!